Hello everyone, so, आज का हमारा न्यू टॉपिक है Japanese meet greetings, so, इसमें first is sorry, so, सुमी मा सैन, सुरी इस सुमी मा सैन, नेक्स है गुमेन नसाई, गुमेन नसाई का मतलब भी sorry है, but usually गुमेन नसाई हम friends के साथ यूज करते हैं, it's very casual, लेकिन अगर आप कोई बड़ी mistake कर दें, तो उसके लिए आप sorry कुछ इस तरह बोलेंगे, मो शिवा के अरिमा सैन, next is, thanking at the end of the work, जैसे आप कोई बी टीम वर्क या प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो उसके last में आप thanks, कैसे बोलेंगे, so, ओट्सु कारे सामादेस, ओट्सु कारे सामादेस, जब आप भी आप घर से भाहर जाते हैं, तो आप usually कहते हैं न, जा के आता हूँ, so, इसको Japanese में बोलेंगे, इत्ते किमास, इत्ते किमास, और अगर आप से कोई ये बोल रहा है, घर से भाहर जाते वक्त, कि मैं जा के आता हूँ, means इत्ते किमास, so, you will response, like, इत्ते इरशाए, इत्ते इरशाए, इत्ते इरशाए, so, we will say, like, तदाई मा, यानि मैं घर आ गया, so, इसकी response में, क्या बोले जाएगा, उकारे नसाए, उकारे नसाए, so, and then next step, please wait a while, or please wait a little, यानि थोड़ी दे वेट किजिए, so, you will say, चोट्तो मात्ते कुदासाए, चोट्तो means little, मात्ते means wait, and कुदासाए means please, then, इसमें next है आपका welcome, जब भी आपके घर पे कोई guest वगिर हाता, उसको आप welcome बोलेंगे, इरशाए, इरशाए, और अगर कोई shop है, और customer का welcome करना है, so, you will say, इरशाए मासे, इरशाए मासे, and आप ज़्यादा तर जैसे बात कर लेते हैं, बाई करते वक्त, आप बाद में बोलते हैं, please take care, so, Englishman तो हम उसे please take care बोलते हैं, और Japanese में बोलेंगे, कियोट्सु केते कुदासाए, और अगर आपको please take care, किसी बिमार इनसान को बोलना है, किसी sick person को, so, you will say, ओदाई जीनी, ओदाई जीनी, and next is, when others are still working, and I am leaving, यानि और लोग तो काम कर रहे हैं, और अगर आपको जाना है, so, you will say, उसके नी शिट्सुरे इशिमास, उसके नी शिट्सुरे इशिमास, उसके नी शिट्सुरे इशिमास, so, if you like this video, so, please like, comment and share, and also subscribe my channel.